हाई दोस्तों मैं एक 2010 अमेरिकी विज्यान कथा और एक्शन फिल्म की व्याख्या करने जा रहा हूँ जिसे 1989 में ट्रॉन लेगसी कहा जाता है एंकॉम नामक एक प्रोध्योगी की कमपनी के केविन फ्लिन सीयो ने अपने बेटे सैम को उनकी कहानी सुनाई ग्रिड में रोमांच ग्रिड एक आभासी वास्तविक्ता है जहां डिस्क एक शांदार क्शेत्र चक्र में लड़ती है जो रोश्नी के रिबन पर दौरती है और अधिक जानने के लिए उच्छालता है लेकिन कहा जाता है कि अगली बार प्रतीक्षा करें क्योंकि केविन काम पर जाने से पहले वो अपने बेटे को कल आर्केड में जाने के लिए आमंत्रित करता है और अचानक एक सिक्का उच्छालता है द्रिश्य कर जाता है केविन के लापता होने के बारे में घटना और समाचारों का एक संग्रह कमपनी में अराजकता पैदा कर रहा है समाचार उस आय कमपनी के बारे में भी बताता है जो ठेक उद्योग के शीर्ष पर पहुँच गई जबकि केविन टा है किंग चार्ज सीओ के रूप में यह भी पता चला है कि 1985 में सम की मा की मृत्युकार दुरघटना के कारण हुई थी सैम को एक अनात के रूप में छोड़कर केविन के दोस्तों में से एक एलब रेडली ने जोर देकर कहा कि केविन गायब नहीं है और इसके बजाए कुछ जादूई खोजने के अपने सपने का पीछा कर रहा है जो द्रिश्य कूदता है से 2010 सैम जो अब अपने पिता के लापता होने के बाद एनकॉम टावर में घुसकर एनकॉम का प्राथमिक शेरधारक बन गया है और कमपनी के नवींतम ऑपरेटिंग सिस्टम OS 12 को चुराने का प्रयास करता है लेकिन दूसरी और कमपनी के सुरक्षा गार्ड द्वारा देखा जाता है कमपनी के वर्तमान अध्यक्ष रिचार्ड मैके कहते हैं कि OS 12 जो पहले मुफ्त में बेचा जाता था अब एक पेड सॉफ्ट्वेर होगा क्योंकि इसे दुनिया के सबसे सुरक्षित सॉफ्ट्व में से एक होने का दावा किया जाता है और इसे मुफ्त में बेचने का कोई कारण नहीं है सैम एंकॉम सिस्टम में है करने का प्रबंधन करता है और OS 12 को रिलीज करता है ती द्वारा टावर के शीर्ष पर पीछा किये जाने के बाद माइकल को उग्र बनाने वाली कमपनी के अपने वार्षिक शरारत के हिस्से के रूप में अपनी रिहाई के दिन जनता को मुफ्त में वो सुरक्षा गार्ड सैम खुद को एंकॉम के सबसे बड़े शेयर धारक के रूप में प्रकट करता है और फिर अपने पैराशुट के साथ टावर से गिरने से मुक्त करने का प आरकेड में सैम के पिता के कार्याले से प्राप्त एक पेज सिगनल के बारे में बताता है जिसे बीस साल के लिए डिसकनेक्ट कर दिया गया है एलर भी केविन के बारे में एक कहानी साजह करता है जो एलर के गायब होने से दो दिन पहले आया था और दावा किया था उन्हों पर विश्वास नहीं करता है और कहता है कि केविन पहले ही मर चुका है और उसकी परवा नहीं करता है इलके जाने से पहले वो आर्केड कुंजी साम को सौपता है और कहता है कि वो वही होना चाहिए जो वहां जाता है और यहां पता लगाता है कि साम डेजी की रात को बाद मे क्या हो रहा है डैस आर्केट का दौरा करने के लिए और ट्रॉन आर्केड मशीन के पीछे एक छिपे हुए द्वार का पता लगाने का प्रबंधन करता है जो उसे खेल के कमरे के नीचे एक गुप्त का रिशाला में ले जाता है सैम अपने पिता के कंप्यूटर के माध्यम से खोजता है और दुरघटना से उसके पीछे एक डिजिटाइजिंग लेजर को सक्रिय करता है डिजिटल दुनिया जिसे ट्रॉन सिटी दे कंफ्यूस्ट सिम कहा जाता है फिर आर्केड बिल्डिंग से बाहर निकलती है यह महसूस करते हुए कि शेहर में सब कुछ बदल गय पहते हैं एक बहुत ही आधुने को डिजीटल शेहर में तबदील हो गया है जिसे गरिट कहा जाता है फिर उसे और पहचान करता द्वारा कब्जा कर लिया जाता है और इसमें भाग लेने के लिए कारेक्रम द्वारा सौपा जाता है अन्य सभी खेलों को ठीक किया जा सेम को फिर एक कमरे में ले जाया जाता है जहां वो कवच से लेस होता है और एक पहचान डिस्क जो उसके धारक की हर चीज को रिकॉर्ड करता है या सीखता है उसके बाद उसे डिस्क युद्ध क्षीत्र में पहुंचाया जाता है जहां उसे कई कारेक्रमों से लड़ना पड के बाद खेल जीतने के लिए खड़े होने वाले अंतिम व्यक्ति होने के लिए उन्हें एक कारेक्रम का सामना करना पड़ता है एक मात्र प्रोग्राम है जो फाइनल फाइट में लड़ते समय दो पहचान डिस्क का उप्योग करता है। पहचान लेता है ग्रिट का मालिक जो एक उड़ने वाले जहाद से पूरी लड़ाई देख रहा है। लड़ाकों को सैम को उसके पास लाने का आदेश देता है क्योंकि दो मिलते हैं सैम का मानना कि वो अपने पिता से बात कर रहा है यह महसूस करने से पहले कि एकलू है जब को कहता है कि वह उसके पिता नहीं है जो स्पष्ट रूप से अपने पिता के साथ वही छवी और उपस्थिती रखते हैं जैसा कि फिल्म की शुरुआत में वरनित है मुटभेर के बाद सैम को अगले गेम में भेजा जा रहा है जो प्रकाश चक्र ग्रिड है जबकि एक नक बाइक शुरू होती है दोनों टीमों के सदस्य है जब तक सैम और क्लू अंतिम उत्तर जीवी बन जाते हैं तब तक एक एक करके समाप्त हो जाते हैं सैम अपनी बाइक से गिर जाता है और क्लू उसके पीछे आ रहा है सौभाग्य से रहस्यमय महिला अपनी घर में पोहँचते हैं जहां सैम अंत में अपने लंबे समय से प्रतीकशित पिता से मिलता है और वे राध के खाने में गले मिलते हैं केविन अपने बेटे को बताते है कि वो बनाने के लिए ट्रॉन और क्लू के साथ काम कर रहा था एक आदर्श प्रनाली में धैर्या हाला की एक नए प्रकार के कारेक्रम ने ग्रेट के भीतर खुद को प्रकट किया उन्हें आईसो मुफिक अल्गोरिद्म या आईसो कहा जाता है और केविन द्वारा एक चमतकार के रूप में माना जाता था और उनके गायब होने से पहले फिल्म की शुरुआत में सैम को उनकी कहानी केविन ने महसूस किया था कि वे प्रतिनिधित्व करते हैं मानव स्थिती को बदलने के लिए क्रांतिकारी क्षमता क्लू जिन्होंने उन्हें विपथन के रूप में देखा ने केविन और ट्रॉन को सिस्टम पर नियंतरन करने के लिए धुखा दिया और इसे सभी आईसोस ट्रॉन से शुधर करें जिसे वास्तविक दुनिया में पोर्टल वापस बंध हो गया था। बहुत लंबे समय तक गायब रहने के लिए वो कहते हैं कि पोर्टल केवल ग्रिट के बाहर से खोला जा सकता। खे सैम अपने पिता को ग्रिट से बाहर निकालने और घर लोटने पर जोर देता है क्योंकि पोर्टल ग्रिट में आठ घंटे खुला रहेगा लेकिन केविन ने मना कर दिया क्योंकि यह वही है जो क्लू निर्माता को ग्रिट में लुभाने की योजना बना रहा है और फिर उसकी डिस्क प्राप्ट करने का प्रयास करता है केविन की पहचान डिस्क में बहुत सारी मूलेवान जानकारी होती है जो वास्तविक दुनिया को खत्रे में डाल देगी यदि इसे क्लू द्वारा चुराया गया था क्योंकि यह अनुमती देगा उसे वास्तविक दुनिया में स्थानांतरित होने के लिए सैम को यह भी पता चलता है कि एलव द्वारा पहले प्राप्ट प्रिष्ट संकेत केविन द्वारा नहीं भीजा गया था लेकिन क्लू सैम आशावादी है यदि वो इसे पोर्टल की पूर्व संध्या पर बना सकता है और अपने पिता के बिना वो और एलव बाहर से क्लू को बंद कर सकते थे जो कोरा को जियूस नामक एक कारेक्रम के स्थान वाले मानचित्र पर हाथ लगाने में मदद करना चाहते थे जो सैम को अपने पिता की इच्छा के विरुद्ध मदद करने में सक्षम हो सकता है सैम अपने पिता के प्रकाश चक्र को लेता है और वापस चला जाता है बाद में रात में केविन को अपने बेटे के लापता होने का पता चलता है और अंत में अपने बेटे के आने के आने के बाद जाने के लिए छिपने से बाहर आने का फैसला करता है सैम शहर के बीच में प्रकाश चक्र को छोड़ देता है जिससे क्लू के संचालकों को इसके मूल स्थान का पता लगाने में मदद मिलती है जो की केविन है सेफ हाउस क्लू और उसकी सेना तुरंट सुरक्षिक घर की यात्रा करती है लेकिन केविन के चले जाने के कारण किसी को नहीं मिलने पर सैम को मनी नामक एक महिला द्वारा जियूस के क्लब हाउस में लाया जाता है जिसे एंड ओफ लाइन क्लब कहा जाता है वहां वो धलाईका से मिलता है और धलाईका उसे अपने निजी कमरे में लाता है जहां वो प पर पहुँचते हैं। दुर्भाग यसे कोरा का हाथ आगामी विवाद में नश्ट हो जाता है जिसे उन्हें क्लब से भागने के लिए मजबूर होना पड़ता है क्योंकि तीनों में से एक ब्लेक गार्ड केविन की डिस्क को चोरी करने का प्रयास करता है और जियूस इसे ग जक्रिया में जियूस और मनी दोनों की हत्या कर देता है। केविन और सैम अपने अगले कारवाई के बारे में बहस करते हैं। अंत में पोर्टल पर सौर नाविक नामक एक मालगाड़ी को लेने का फैसला करते हैं। जैसा कि वो कोरा के हाथ की मरमत कर रहा है केविन ने पहानी साजहा की कि वो केविन से कैसे मिली जिसने उसे एक हमले से बचाया। यह भी देखने की इच्छा है कि वास्तविक दुनिया अप्रत्याशित रूप से कैसी देखती है। सौर नाविक मार्ग उन्हें एक विशाल वहग जहाज पर ले जाने के लिए बदल दिया गय जाता है और कोरा केविन के साथ लड़ने पर क्लू मिलाया जाता है। यह महसूस करता है कि रिंसलव वास्तव में ट्रॉन है जिसके पास है क्लू क्लू द्वारा पुनर निर्मित किया गया। केविन की पहचान डिस्ट को सुरक्षित करने के लिए वास्तविक दुनिया प के भागने के लिए विमान सैम कोरा को बचाने के लिए क्लू के कमांड शिप पर जाने का फैसला करता है और पहचान डिस्क को वापस लेने का फैसला करता है जब वो डिस्क को पुना प्राप्त करने का प्रबंधन करता है जब रिंसला अचानत कोरा के साथ जहाज पर आता है दोनों का फिर से मिलान होता है और कोरा की मदद से वे प्रबंधन करते हैं उसे निहथा करने के लिए और उसे किनारे पर लटकने के लिए छोड़ दे फिर वे भाग जाते हैं और अंत में केविन से फ्लाइंग डिक पर मिलते हैं जबकि पोर्टल केविन सेम और कोरा का सामना करते हैं डी क्लू रिंजलर और उसके ब्लेक गार्द्स द्वारा पीछा किया गया सेम ने अपनी मशीन गान और कोरा के साथ अपने पाइलिटिंग कोशल के साथ क्लू और रिंजलर को विरोधी टीम में छोड़ने वाले सभी ब्लेक गार्द्स को खतम करने में काम्याभी हासल की जब केविन रिंजलर के साथ आंख से संपर्क करता है तो वो ट्रॉन के रूप में अपनी यादों को फिर से हासिल करना शुरू कर देता है और उनका पीछा करने के लिए क्लू छोड़ कर पीछा छोड़ देता है अचानक रिंजलर वापस मुर जाता खे और जान बूच कर अपने जट को फ्रीफॉल क्लू में सुराग की और दुरघटना ग्रस्त कर देता है और रिंजलर के बैकप जट को चुराने का प्रबंधन करता है और समूह की ओर अपना पीछा जारी रखता है और रिंजलक को समुद्र में गिरने के लिए छोड़ देता है क्योंकि तिकड़ी की ओर उरती है पोर्टल केविन ने कोरा से पोर्टल के गेट पर आने पर अपनी पहचान डिस्क को स्वेप करने के लिए कहा क्लू केविन द्वारा उनका इंतजार किया गया और क्लू ने अपनी बातचीत शुरू की जहां क्लू का दावा है कि वो बस उसमें प्रोग्राम किये गए निर्देश का पालन कर रहा था वो जोर देकर कहता है कि यह केविन था जिसने अपने वादे को धोखा दिया एक साथ एक संपूर्ण दुनिया बनाने के लिए केविन इस तथ्य को स्वीकार करता है कि वो किसी बिंदू पर गलत था और S पर क्लू स्थापित करने के लिए शमा चाहता है एक असंभवकार या क्लू अचानक केविन पर हमला करता है और सैम वापस लड़ने की कोशिश करता है लेकिन पुल के दूसरी तरफ फेक दिया जाता है पोर्टल के लिए पुल सैम और कोरा को अलग करना शुरू कर देता है जबकि क्लू केविन की डिस्क के लिए जाता है लेकिन वो चौप जाता है पता करे कि उसे धुखा दिया गया है क्योंकि यह कोरा की डिस्क निराश और उग्रकलू जम्प है जो सैम और कोरा तक प्रेजने के लिए हैं. लेकिन यह बहुत देर हो चुकी है क्योंकि वे पोर्टल केविन के अंदर आ गए हैं. फिर क्लू के साथ फिर से जुर जाते हैं जिससे वे पूरी दुनिया में वापस विसफोट और नश्ट हो जाते हैं. असली दुनिया सैम केविन के पुराने सवर से ग्रिद को एक छोटे माइक्रोचिप पर कॉपी करता है जिसे वो अपनी गर्दन के चारों और पहनता है. फिर एक और पेज प्राप्त करने के बाद आर्केड में आता है जहां सैम कहता है कि वो एंग कॉम को संभालेगा और एला को अध्यक्ष के रूप में चुनेगा. वो यह भी जोड़ता है कि एलध हा सब कुछ के बारे में सही कोरा आश्चरय जनक रूप से वास्तविक दुनिया में दिखाई देता है और सैम उसे पहली बार सूर्योदे देखने के लिए लाने का फैसला करता है और इस तरह के और वीडियो देखने के लिए सदस्यता ले सूचनाओ पर कलश करें और चैनल की मदद करने के लिए एक लाइक छोड़ें देखने के लिए धन्यवाद